Welcome back friends, ये हमारी video number 20 Python programming series के लिए। और इस सीरीज़ की प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था मैथ Module को, उसके फंक्शंस हमने देखे थे और इस वीडियो में हम समझने वाले हैं random module को। तो Python Programming में जब भी आपको रैंडम नंबर्स को जनरेट करना होता है या किसी सीक्वेंस से कोई रैंडमली कोई वैल्यू आपको चाहिए तो हम random Module का यूज़ करते हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कुछ रैंडम Functions को random Module के अंदर जो होते हैं, then इन्हीं फंक्शंस को हम सिस्टम पे प्रैक्टिकली भी करके देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के लिए टॉपिक हमारा है random Module. random Module. तो random Module को सबसे पहले अपने सोर्स कोड कोड में यूज़ करने के लिए, इसके फंक्शंस को यूज़ करने के लिए हमको इसको इंपोर्ट करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम अपना कीवर्ड यूज़ करेंगे इंपोर्ट एंड then आपका Module का नाम यानी कि रैंडम। तो रैंडम हमने लिखा और इसके अंदर जितने भी फंक्शन हैं रैंडम डॉट करके उनको हम यूज़ करते हैं। और आप चाहें तो इसका अल्टरनेटिव नेम यानी कि एज, अगर मैं आर लिख दूं तो जहाँ जहाँ पे मैं रैंडम लिखता हूँ उसकी जगह मैं आर भी यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। इसके अलावा फ्रॉम कीवर्ड भी आप यूज़ कर सकते हैं। फ्रॉम रैंडम, रैंडम से इंपोर्ट कीजिए एवरीथिंग यानी कि स्टार हम यहाँ पे लिखेंगे। तो ऐसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है फ्रॉम की मदद से कि आपको फिर रैंडम लिखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप फंक्शन का भी नाम जो है लिख सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ फंक्शंस हम देखते हैं। सबसे पहले मैं प्रिंट यहाँ पे लिखता हूँ। प्रिंट के अंदर मान लीजिए मैंने लिखा रैंडम डॉट आपका रैंडम फंक्शन, तो रैंडम डॉट रैंडम, और ये फंक्शन हमको जनरेट करके देता है कोई भी आपका floating point number zero and one के बीच में, यानी कि ये कुछ भी नंबर दे सकता है। 0.256 हमको दे दिया या 0.792 हमको दे दिया, यानी कि कोई भी फ्लोटिंग पॉइंट नंबर हमको ये देने वाला है। फ्लोटिंग पॉइंट नंबर हमको ये देगा कहाँ से कहाँ तक, 0 से लेकर 1 के बीच में। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा जो फंक्शन हम देखने वाले हैं वो है रैंड इंट, यानी कि रैंडम डॉट रैंड इंट। तो randint function हमारा सिंपल सा है। randint function हमको इंटीजर वैल्यू देता है। फॉर एग्जांपल वन कॉमा फिफ्टी मैं यहाँ पे लिख दूँ तो ये हमको रैंडम वैल्यू यहाँ पे जनरेट करके देगा आपका 1 से लेकर 50 तक, और इसमें दोनों ही नंबर भी इंक्लूड होते हैं। यानी कि कोई भी इंटीजर नंबर हमको दे सकता है आपका, फॉर एग्जांपल 2 हमको दे देगा, 5 हमको दे देगा या 50 हमको दे सकता है। आपने सिंपली यहाँ पे रेंज सेट करनी है 1 टू 50, तो ये हमको 5 7 8 ऐसा कोई भी नंबर दे सकता है। इसके अलावा नेक्स्ट है हमारा प्रिंट में हम लिख देते हैं random dot random dot rand range, rand range. तो रेंज रैंड रेंज जैसे रेंज फंक्शन यूज होता है सेम उसी तरीके से है। अब आप चाहें तो मैंने आर यहाँ पे लिखा है, आप आर डॉट रैंड रेंज या आर डॉट रैंड इंट इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। तो रैंड रेंज मैंने कहा टू कॉमा फिफ्टीन कॉमा टू, तो इसमें फर्स्ट जो होता है वो होता है इनिशियल एंड आपका एंड एंड स्टेप, यानी कि 2 4 6 8 इस तरीके से इस सीक्वेंस में कोई भी हमको नंबर यहाँ पे रैंडमली जनरेट करके देगा। फॉर एग्जांपल हमको 4 दे सकता है, 6 8 है या 10 है, 12 है, ऐसे हमको कोई भी नंबर ये दे देगा।
इसके अलावा नेक्स्ट हम यहाँ पे देख लेते हैं जो कि हमारा चॉइस। तो मान लीजिए हमने एक वेरिएबल यहाँ पे ले लिया, इसमें कुछ नेम्स हम दे देते हैं, हेलो है मान लीजिए, हाय हमने लिखा, इसके अलावा करण हम दे देते हैं मान लीजिए, ऐसे बहुत सारे नेम हम ले लेंगे। एंड then हम प्रिंट करते हैं आपका रैंडम डॉट चॉइस। तो चॉइस अगर हम यहाँ पे देखें तो ये क्या करेगा, इन्हीं में से कोई एक रैंडम हमको वैल्यू यहाँ पे दे देगा। ये हेलो दे सकता है, हाई दे सकता है, करण हमको दे सकता है। मान लीजिए इसने करण हमको दिया, तो ये क्या करता है, ये सीक्वेंसेस पे काम करता है। यानी कि इसके अंदर अगर आप कोई स्ट्रिंग लेना चाहें या टपल लेना चाहें, जिसमें भी इंडेक्सिंग होती है, सीक्वेंस होता है, उसमें से एक वैल्यू हमको देगा। यानी कि अगर मैं यहाँ पे के इक्वल्स टू कोई स्ट्रिंग ले लूँ, फॉर एग्जाम्पल करण मैंने ले लिया, तो स्ट्रिंग भी अपने आप में एक यहाँ पे सीक्वेंस है। तो अगर मैं के यहाँ पे लिखता हूँ और के में मैं कोई स्ट्रिंग यहाँ पे देता हूँ, तो स्ट्रिंग की जितनी भी वैल्यूज़ हैं उनमें से हमको कोई वैल्यू यहाँ पे जनरेट करके देगा। तो यहाँ पे के दे सकता है, ए या आर या ए या अगेन एन हमको दे सकता है। तो सिंपल है, इस तरीके से हमको ये वैल्यू देगा जो चॉइस है। इसके अलावा हमारा यहाँ पे सफल एक होता है, हमने यहाँ पे दे दिया फॉर एग्जाम्पल 20, 40, 15, 22, और इसको अगर हम करते हैं आपका रैंडम, रैंडम डॉट सफल, तो ये सफल कर देगा सिंपली इसको। यानी कि अभी तो एक ऑर्डर में है 20, 40, 0 इंडेक्स नंबर पे, then 1, 2 and 3 index number पे, लेकिन जब हम सफल करते हैं देन इसको अगर हम प्रिंट करेंगे तो ये सफल कर देगा, यानी कि इनको आगे पीछे दे देगा। हो सकता है हमको सबसे पहले ये 15 दे दे, then 20, then 22, then 40, यानी कि सिंपली आप जब सफल करते हैं तो वो ये सेम काम करता है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है यूनिफॉर्म। तो यूनिफॉर्म हमारा सेम यहाँ पे काम करेगा आपका रैंड इंट की तरह, लेकिन ये यहाँ पे हमको फ्लोटिंग पॉइंट नंबर जनरेट करके देता है। तो रैंडम डॉट यूनिफॉर्म, तो यूनिफॉर्म में चलिए मैं लिख देता हूँ आपका ट्वेंटी कॉमा फिफ्टी फाइव। तो ये 20 से 55 के बीच में कोई भी हमको फ्लोटिंग पॉइंट नंबर दे देगा। मान लीजिए इसने हमको twenty one point six seven up to fifteen decimal places हमको ये दे देता है। तो सिंपल है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारे यहाँ पे है, जब हम यहाँ पे बिट्स के फॉर्म में काम करना चाहें तो इसके लिए हम लिख सकते हैं print and then random and simply get rand bits. Get rand bits के अंदर आप जितने भी बिट साइज यहाँ पे देंगे उसी से रिलेटेड जो इंटीजर है वो हमको देगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं यहाँ पे 2 लिखता हूँ तो 2 में देखिए 2 बिट से हम कितने यहाँ पे इंटीजर बना सकते हैं, आपका 1 एंड सेकंड बिट हमारी है, तो इससे हम यहाँ पे 0 1 यानी कि 1 बना सकते हैं, 1 0 यानी कि 2, 1 1 यानी कि 3। बाइनरी में कन्वर्ट करना है सिंपली आपने, तो ये अगर हम 2 बिट लिखें तो या तो हमको 1 देगा या 2 या 3। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे 4 बिट दे देते हैं तो 4 बिट से आप कितने यहाँ पे बना सकते हैं, एक्स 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 यानी कि आपका ज़ीरो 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 वन जो कि आपका बाइनरी है वन का, तो वन दे सकता है। वन ज़ीरो यानी कि टू, देन थ्री, देन आपका फोर, देन आपका फाइव वन ज़ीरो वन, देन आपका सिक्स वन वन ज़ीरो। तो फोर बिट में आपका सिंपली टू की power four, two two two, two times four, यानी कि टोटल फिफ्टीन तक हमको यहाँ पे नंबर दे सकता है। क्योंकि फोर बिट की मदद से जो मिनिमम हम बना सकते हैं वो वन बना सकते हैं और फोर बिट में आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं फिफ्टीन को भी, यानी कि वन से लेकर फिफ्टीन तक कोई भी इंटीजर हमको ये दे सकता है। तो सिंपल सा है, आई होप आपको ये आया होगा। इसके अलावा यहाँ पे एक सैंपल भी है, अगर आप सैंपल लेना चाहें, फॉर एग्जांपल ये हमारी एक लिस्ट है और इसमें ही अगर हम सैंपल यहाँ पे लिखें तो मैंने प्रिंट यहाँ पे लिखा रैंडम डॉट सैंपल। तो सैंपल हमको किसमें से चाहिए, इस लिस्ट के अंदर से चाहिए। हमने कहा के, या इसको चलिए हम टी ले लेते हैं क्योंकि के हम यहाँ पे वैल्यू देंगे, तो t equals to k equals to three मैंने ले लिया मान लीजिए। तो यहाँ पे देखिए टी तो हमारी लिस्ट है एंड के के आगे हमको कोई वैल्यू देनी होती है इंटीजर वैल्यू। तो यहाँ पे टोटल फोर आपके एलिमेंट्स या डेटा पार्ट है और अगर हम यहाँ पे सैंपल देना चाहें के इक्वल्स टू थ्री, तो टी में से केवल तीन एलिमेंट निकाल के हमको ये दे देगा। अब रैंडमली कोई भी नंबर हमको दे सकता है, मान लीजिए काफ़ी ज़्यादा नाम है, आपके फ्रेंड्स हैं, फिफ्टी फ्रेंड्स की आपने लिस्ट बनाई एंड देन आप वहाँ पे लिखते हैं टी या कोई भी वेरिएबल जिसमें आपने वैल्यूज असाइन की है एंड देन आप यहाँ पे के इक्वल्स टू फाइव टेन जितना भी देना चाहें, अगर आप फाइव देंगे तो उस लिस्ट में से केवल फाइव जो डेटा है या फाइव फ्रेंड्स के नाम ही आपको मिलने वाले हैं। तो आई होप आपको यहाँ पे रैंडम फंक्शन समझ में आया होगा। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप नोट्स बनाते हैं। और इन्हीं सब फंक्शंस को अब हम अपने सिस्टम पे प्रैक्टिकली भी करके देखते हैं।
कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पे समझा Random Module का, तो इसको हम प्रैक्टिकली भी देखते हैं। तो सबसे पहले हम इंपोर्ट यहाँ पे करेंगे random Module को एंड इसके बाद सभी फंक्शंस को हम यहाँ पे देखते हैं। जैसे सबसे पहले आपका रैंडम डॉट रैंडम, तो रैंडम हमको यहाँ पे क्या देता है, कोई भी वैल्यू जीरो से लेकर वन के बीच में, और ये फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू देगा। जैसे अभी ज़ीरो पॉइंट नाइन डबल ज़ीरो इसने हमको यहाँ पे दिया है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा यहाँ पे था रैंडम डॉट आपका रैंड इंट, तो rand int integer value for example two से लेकर नाइन्टी के बीच चलिए हम ले लेते हैं। तो रैंड इंट हमको यहाँ पे कोई भी इंटीजर वैल्यू देगा, फॉर एग्जांपल फिफ्टी टू हमको दिया है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है रैंड रेंज, तो रैंडम डॉट रैंड रेंज हम लिख देते हैं। हमने कहा वन से लेके आपका ट्वेंटी के बीच में एंड दो दो स्टेप लेके ये चले, तो हमको ये रैंड रेंज दे देगा एक रेंज के बीच में, यानी कि वन से हमने यहाँ पे ट्वेंटी किया तो सेवन इसने हमको यहाँ पे दिया है, और दो दो स्टेप लेके यानी कि वन या थ्री या फाइव या सेवन, तो सेवन हमको यहाँ पे मिला है। इसके अलावा चॉइस हमको यहाँ पे दे सकता है। फॉर एग्जांपल इसमें हम एक स्ट्रिंग चलिए ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम नेम लिख देते हैं edutainment 2.0 एंड यहाँ पे हम लिख लेंगे आपका simply random dot choice and सॉरी चॉइस एंड हम यहाँ पे दे देते हैं सी। तो इसमें से कोई भी वैल्यू, क्योंकि एक सीक्वेंस है तो हमको ओ यहाँ पे दिया है, सॉरी जीरो हमको यहाँ पे दिया है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे कुछ और लिखना चाहें, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कोई लिस्ट ले लेता हूँ, तो लिस्ट में कुछ नंबर्स हम यहाँ पे रख लेंगे। तो सिंपली इसमें से कोई हमको एक वैल्यू ये लेकर के दे देगा। तो 67 इसने हमको यहाँ पे दिया है, यानी कि कोई भी आप किसी भी सीक्वेंस को ले सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा चॉइस के बाद यहाँ पे है प्रिंट आपका, चलिए हम देख लेते हैं रैंडम डॉट यूनिफॉर्म को। तो यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म में ये कोई भी हमको फ्लोटिंग पॉइंट नंबर यहाँ पे देगा 23 से 56 के बीच में। तो यहाँ पे इसने हमको दिया है 35.98 एंड सो ऑन। तो इस तरीके से आप यूनिफॉर्म का भी यूज़ करेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है सफल। तो यहाँ पे चलिए सफल को मैं यहीं पे क्रिएट कर लेता हूँ। तो प्रिंट के अंदर सिंपली हम यहाँ पे सॉरी हम रैंडम डॉट सफल यहाँ पे करेंगे सी को, यानी कि इसको हमने सफल कर दिया एंड then हम प्रिंट यहाँ पे कर देते हैं आपका सी को। तो ये सफल हो चुका होगा। तो इसको हम देखते हैं, सबसे पहले हमारा 34 है और अभी भी हमको ये 34, 78 इस तरीके से दे रहा है। तो देखिए चेंज हो गया, 34 सबसे पहले है, लेकिन सेकंड इंडेक्स नंबर पे हमारा 54 था, लेकिन इसने हमको 78 यहाँ पे दिया है। तो सफल भी हमारा यहाँ पे हो गया। तो सफल करने के बाद नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे सैंपल देखें तो सैंपल भी हम यहाँ पे ले लेते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ प्रिंट एंड then हम यहाँ पे लिख देंगे रैंडम डॉट आपका सिंपली सैंपल। तो सैंपल हमने कहाँ से लेना है, इसी सी नाम के वेरिएबल से, एंड के इक्वल टू मैं टू यहाँ पे ले लेता हूँ। तो केवल टू ही हमको यहाँ पे मिलेंगे जो सैंपल हमको मिलने वाला है। चलिए इसको मैं कमेंट यहाँ पे कर देता हूँ। तो सफल हमने यहाँ पे किया, तो इसमें से देखिए सैंपल फाइल में से यानी कि सी लिस्ट में से हमको केवल दो यहाँ पे रैंडमली दे देगा। तो ये हमको देने वाला है 67 एंड 54। तो देखिए केवल 67 एंड 54 हमको यहाँ पे सैंपल के तौर पे दिए गए हैं। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है गेट रैंड बिट्स, यानी कि बिट्स के फॉर्म में जब हम काम करेंगे तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं लास्ट में, चलिए print and random dot simply आपका गेट रैंड बिट्स। तो बिट्स में चलिए हम फोर बिट्स का अगर हम यहाँ पे देखें तो फोर बिट आपका बनता है, फॉर एग्जांपल एट के साथ भी बनता है। वैसे चलिए हम इसको इंक्रीज़ करते हैं, हम एट बिट यहाँ पे ले लेते हैं। तो एट बिट में तो आपका अब वन ट्वेंटी एट तक ये जाएगा, तो उसके बीच में यानी कि ज़ीरो टू आपका वन ट्वेंटी एट के बीच में ये कोई भी हमको वैल्यू यहाँ पे दे सकता है। तो I hope आपको यहाँ पे समझ में आए होंगे अलग-अलग हमारे जो फंक्शंस हैं। तो इतने ही हमारे फंक्शंस हैं, इनके अलावा और भी आपके काफ़ी सारे फंक्शंस होते हैं, तो उनको भी आप यहाँ पे एक्सप्लोर जो है कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 20। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 21, जहाँ पे हम देखेंगे कि हम user defined module को किस तरीके से क्रिएट करते हैं। Video number 21।